है हलो गोड मॉर्निंग तो आज भी साड़े शे बज में उठ गया था लेकिन ब्लोग आज लेट स्टार्ट किया आज मैंने ब्लोग स्टार्ट किया है साथ बजे तो देखिए इसलिए पीछे दिन निकल आया काफी अच्छा तेज दूप है बादल बारिश का कोई अथार नहीं है आज सैटेड़े है इसलिए नीचे मतलब लोगों का آना स्टार्ट कर देंगे सबसे पहले तो करेंगे हम अपना प्राना यहां योगा शेशन जो कि अल्रेड़ी देखी यहां पे स्टार्ट हो चुका है तो यहां पे कर रहा हूं मैं अनुनॉम बिलॉम लंबी गहरी सांस खींच रहे हैं एक तरफ से और दूसरी तरफ से छोड़ रहे हैं सो लाइफ इस ओल अबाउट इन्हेलिंग एंड एक्सेलिंग इसी पर हमारी लाइफ चलती है तो बस चलती रही है आप भी और देखिए यहां पे नहाद होके एकदम नए कपड़े पहन के मैं चल पड़ा मंदीर की और और मंदीर में आज रस था लेकिन इतना नहीं था ठीक ठाक था तो मंदीर पे जल चड़ा के माथा टेक के थोड़े से फोटो थोड़े सा वीडियो कितना अच्छा लग रहा ना उपर से क्रेटिविटी तो चलो यहां पे चल पड़ा में अपने गेट पर पहुंचा तो यह देखो यहां पर इसकोन वाले कुछ अपना प्रचार कर रहे थे और उने मुझे दिया प्रशाद हल्वा जोकि मैं लिया घर पर पता नहीं उनका हल्वा काफी लिक्विड था और बाद में देखा तो शाम तक कैसे पपड़ी सी बन गी इसके फिर किया अपना ब्रेकफास्ट ब्रेकफास्ट में थे नमकीन वाले बब्रू इमाचलियों का फेवरेट फर्मेंटेड आटे की पूरी जिसको बोलते हैं अचार के साथ चाए के साथ मैं निकाल आज दुपहर को फिर मैंने थोड़ा सा रीडिंग भी किया तो आज कल मैं ट्रैडिशनल रीडिंग कर रहा हूं मैं अपने फेद वगेरा में थोड़ा सा पढ़ रहा हूं जानने की कोशिश कर रहा हूं और यहां पर उमारा जो पुराना फ्रीज था आठ साल पुराना उसने अभी आल्मोस्ट तम दोड़ी दिया था कोमा में चल रह पर देखा रहे हैं और अथर्वा ले रहा है मजह हम मिडल ग्लास लोग हमारे हमारे जो अप्राइंसी होते हैं उन से भी हमारा लगाब हो जाता है और देखो शाम को अथर्वा अपने नए क्रॉक्स लेकि आया था मुझे दिखा रहा है पहन पहन के साथ में लाए थे अब बाहर से ओर्डरी किया था तो यह मैं खोल रहा हूं पार्सल जो खाने का आया है तो देखिए यहां पर बना मंगवाया था हांडी पनीर जो कि अल्मोस्ट कडाई पनीर जैसा ही था हांडी पनीर मुझे लगा था कि वो मिट्टी के हांडी में भेजेंगे लेकिन वो अलू थे रोटी थी तंदूर वाली तो चलिए टाइम है सोने का मैं तो जा रहा हूं अब सोने आप लोग देख लो सोना है जाब